जैसे कल हमने definitions को discuss किया था section 2a में proposal की definition है section 2b में acceptance of promise की definition है तू सी में promise की definition है तू दी में consideration है तू ए में agreement है तू एफ में reciprocal promises reciprocal promises का मतलब है promise to each other एक दूसरे के लिए promises दी जाती है देखो reciprocal promise की definition और agreement की definition एक जैसी प्रतीत होगी पर एक नहीं है जैसे agreement में देखा था promise और set of promise forming the consideration to each other that is called agreement यह पढ़ा था नामने कल तुम कहा रहेगी थी और तुम कि ऐसे आरे कभी आरे कभी नहीं आरे कि अधिती कि ऑनलाइन ले रहे तो और वो तुम्हारी सहरी तो एग्रिमेंट को एग्रिमेंट को कल मैंने आपको एग्रिमेंट में और को नालए की से अधिन की बता था और वह लिके इसके और नाले उसके बाद जी वुरप Hem का नाच एंफॉरिसेवलबऑ लोग एग्रिमेंट का मतलब था नोट एनपोरिसेवल भई लॉग और फिर मैंने बताया था अ ٹेजथ एच एच में है और एच के बाद आई वाड़ेबल अब तीनों में आपको उन्ता समझ भाए है वाड़ेग्रिमेंट जो को चार चार चीजे हैं चार वोड़ेग्रिमेंट नॉट एंफॉर्सेबल भाई लो को ट्रैक्ट एंफंफ्रसेबल वाइल लो वड़ेबल कॉंट्रैक्ट एंफंफ्रसेबल वाई एड़ ऑपसिं आ बन पार्टी और व未 वाट्क प्र ez सिच टू टूब एंफ्रसेब़ हिंदी में विदी द्वारा प्रवातनी नहीं या प्लस्ओन करार प्रवर्तनी है संविदा विद्वार प्रवर्तनी है संविदा एक पक्षकार के विकल्प प्रवर्तनी है सुन्य करनी संविदा संविदा और जो प्रवर्तनी नहीं रह जाती है सुन्य संविदा यह कल मैंने डिस्कस कर लिया था जिन लोगों को इनमें कोई कन्फूजन है तो यू सुड़ सी दा येस्टरडेज क्लास वन्स अगेग चीक है आज जो हम पढ़ने वाले हैं बैसे तो एक एक लाइन में कुछ बात और है जैसे टू तो थ्री फोर फाइव शिक सेवन एट नाइन देसे नाइन है जस्ट रीडिट यह पढ़ा चुका आपको कहीं इस एक शेक्शन नाइन पढ़ो आप यह पढ़ा चुका आपको मैं बताता जाऊँगा यह पढ़ा हुआ है या नहीं थोड़ा सा हम देखते हैं प्रपोजल को इसको प्रपोजल को इसके भी आपको नोट्स अवेलेबल करा देंगे बहुत अच्छे हैं मेरे द्वारा बने बहुत सांदा नोट्स पर उसमें थोड़ा से केसलोज ज्यादा हैं प्रस्थाव या प्रस्थापना इसी को क्या बोलते हैं प्रपोजल और इसको और क्या बोलते हैं कि ओफर भी यही है एक ही बात है ओफर कि अगर आप लोगों ने पढ़ा हुआ प्रस्थाव के लिए कि आमन्पर्ण कि इसको बोलते हैं इन्विटेशन टू अफ़र कि क्या बोलते हैं अब देखो अभी हम आगे नहीं जा रहे दसल कॉंट्रेक्ट अपने आमने बहुत बड़ा सब्जेक्ट है लेकिन जहां-जहां से कुश्चन बनते हैं मैं उन सीजों पर ही फोकस कर पाहूंग अभी कि मैं प्रपोजल नी पढ़ाऊं तो आज सिर्फ प्रपोजल में तीन घंटे लग जाएंगे एक सिर्फ एक सब्द में लेकिन हपन वहां इतना नहीं जाएंगे तो जैसे एक सब्द प्रस्ताव इसमें डेफिनेशन आप लोगों ने इसको पढ़ी थी कि जब एक वक्ति किसी अन्य वक्ति को अपनी सम्मति इस आसे से संग्यापित दूसरे की सहमति अविप्राप्त करने के लिए संग्यापित करता है यह सब चीजा है तो हमकर डिसकस कर चुके थे ऐसे ही लेकिन एक कन्फ्यूजन कहां कहां उत्पन हो जाता है कि एक सब्द आया इन्विटेशन टू ऑफर एक सब्द होर है जन्रल ऑफर या जन्रल प्रोपोजल अब जन्रल ऑफर क्या है मतलग कि लाँ से आपके हैं ओगे हैं कि देखो कहां है उनके चांटे मारा कर और खिच के बिना अगे अगे ना जन्रल ऑफर इसका मतलगा ऑफर फॉर ऑउल ऑफर टू ऑउल किसी के लिए भी ऑफर है ठीक है ना मतलग जिस ऑफर को कोई भी जिस प्रस्ताव को जिस प्रुपोजल को कोई भी स्विकार कर ले इस तरह का ऑफर एक केस के फैक्स आप लोगों को याद आ रहे होंगे मैं एक केस ले रहा हूं एक एव्यक्ति था ठीक है इस एव्यक्ति ने एक दवाई बनाई और इस दवाई में इसने ये कहां कि बही ये दवाई क्या है कि ये जिन लोगों को इन्फ्लुएंजा इन्फ्लुएंजा एक टाइप का जुकाम जिनको इन्फ्लुएंजा है इस दवाई को लेने के बाद उसका इन्फ्लुएंजा हर हाल में सही हो जाएगा नहीं सही होए तो उसे मैं सो पॉंड दूँगा बिटेन की मुद्रा का नाम है पॉंट उनने का सो पॉंट दूंगा और ये इसने अख़वार में एक पूरा का पूरा इस्तिहार दे दिया और उसमें एक लेड़ी थी उस लेड़ी ने उस दवा को खरिद लिया उनने का यार मेरे को इंफ्लुएंजा हो रहा है इतने सारे लोगों से इतने सारे लोगों से दवाई ले ली कर ठीक ही नहीं हो रहा है क्या पता ठीक हो जाए तो जब दवाई ली तो उसने जो प्रेस्किप्शन उसमें बताया हुआ था उसी हिसाब से वो लेती चली गई उसी हिसाब से लेती चली गई लेकिन उसका इंफ्लुएंजा सही नहीं हुआ जब इन्फ्लुएंजर सही नहीं हुआ तो इसने एक दावा किया कि मेरे को सौपॉंड दे देऊ तो तुमने यह कहा था तो इसने अख़बार में बिल्कुल ऐसे ही डाला था जैसे सिर्फ एड के तौर कर अभी एड के मामले में आपने देखा ना आज एक वो आगया है लो है और उसमें सुप्रीम कोर्ट बहुत स्टिक्ट है मिस्लीडिंग एड्स आते थे ना अख़बारों में जापानी तेल पंजाबी तेल ये और वो बालों में लगाओ करने हो जाए इस तरह के बहुत सारे अभी आप अख़बार में देखोगे तो वो एड सब बंद हो गए पता है क्यों बंद हो गए जिसमें बाबा रामदे फस गए वही मामला अख़बार वाले सारे परेशान बासकर पत्र का सब परेशान इस बात को लेकर कि ये एड नहीं चले एड चले एक देखा था ना पेट सफा और ये हाँ हर रोग दफा अब नहीं आ रहा हो दफा होग हाँ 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 पता है क्या मिस्लीडिंग एड पर सिकंजा कस दिया गया है और इसमें इनिशेट किया सुप्रीम कोर्ट में और किया कैसे कि जो मेडिकल कॉंसिल थी मॉडिकल कॉंसिल बाबा राम देव के एड को ले चली गए तो डिया बहुत इनके पास कोई प्रूफ नहीं है या कैंसर को सही कर देते हैं या हुदने कोई रिसर्च नहीं कर रखी है कि कोरोनिल बना देंगे कोरोना सही हो जाए इनके पास कोई रिसर्च है ही नहीं फिर भी ये कर रहे हैं अच्छा रिसर्च है भी नहीं बना दी उन्होंने कोरोनिल कुछ नहीं है कोरोनिल खाओ सही हो जाओ अच्छा उससे कोई फायदा कुछ नही और भारत है एड से मिट्टी भी बेग देते हैं लोग और बहुत तारे भी देखते हैं नो कोचिंग इंस्टूट वाले मिस्लीडिंग एड्स चलाते हैं इतने सारे फोटो अन्नेसेसरी जब हमने इंस्टूट सुरू गया तो हमारे पासे एक ही रिजल्ट है तो हम एक ही चापते थे वह एक ही अभी तक है तो मेरे से कई वालों कहते हैं अरे कोई नहीं क्या हो गया चाप तू कुछ भी मैं नहीं कर सकते हैं कि कटे नहीं कर सकते हैं तो जो मिस्लीडिंग एड्स पर अभी सिकंजा कसा हुए तो मैं बता रहा था कि हमने तो सारा का सारा माल अपना सजा रखा है और उस माल को लेने के लिए जो कहता है कि जैसे थडी वारकेट वाले ने एक व्यक्ति ने अपनी थडी लगा रखिया कि सब एक पांच किलो का तर्वूज निकालना यह उसका प्रस्ताव है तब तक वो तर्वूजों को दिखा रखा है न धेर लगा रखा है तब तक वो इन्विटेशन टू ओफर है तो इसने भी यही कहा यह ने कहा कि भई वो दवाई हमने जो एड दिया था वो तो नेगी है हमारा इरादा यह थोड़े ही था कोई कानूनी पच्छडे में पड़े तो यह मामला कोट में चला गया कोट में गया तो कोट ने जो तै किया वो बड़ा इंट्रस्टिंग बात है थी पहली बात तो उन्होंने कहा कि यह इन्विटेशन टू ओफर नहीं है यह सी सीदे सीदे ओफर है क्या है यह ओफर है और जन्रल ऑफर जब भी होता है जन्रल ऑफर जब भी होता है जो भी उसे स्विकार करेगा उसके साथ कॉन्ट्रेक्ट बन जाएगा कि जो भी दबा पर्चेज करेगा उसके साथ कॉंट्रेक्ट बन गया और आप कहते हो कि हमारा कोई इरादा नहीं था कि तो उन्होंने कहा कि आपका इरादा था आपने इंटेंशन टू में के कॉंट्रेक्ट जैसे कलम ने बताया था कि कोई पॉलिटिकल प्रॉमिस है कि आपने कहा था पंदरे फंदरे लाओ नहीं आएं तो केस कर देंगे तो केस थोड़े किया किसी targeting क्यों नहीं किया है उन्होंनें बात में कह दिया जूमला था उन्होंने का नोटबंदी से नुक्सान हो जाया तो मेरे वो चौराई पर फांसी लगा देना इसने नहीं लगाई क्यों? क्योंकि उन्हों जी तो जुम्ला था हम ऐसे कहते ही है कभी थोड़े रो जाते हैं मुस्करा जाते हैं जो चलता रहता है तो ऐसे इसने कहा यही बात है इसने भी दोराए हुए जब यह इसने दोराए हुनने का ना तुम्हारा इरादा था तुमने लिखा उसमें कि सही नहीं हुआ तो 100 रुप्या अंग कितने देंगे? 100 पॉंट देंगे इसका मतलब यह था कि आपका इरादा था आप बनाना चाहते थे आपका इरादा था बनाना चाहते थे कॉंट्रेक्ट बैसे नहीं किया आपने तो आप इनको सौर रुपे दे और ये ओफर था ओफर का मज़र जो भी सुईकार करेगा उसके साथ ये केश पढ़ा क्या आपने कॉलिज में क्या नाम है कर लुए फह कार्लिल वर्सिस कार्वो्ण लिक इसमोग वॉल कंपनी नाम अच्छा है इंपॉडन रहें काई बार यह कार्लिल वर्सिस इस मोग में पुट्न इधान छसेवाफ़one कंपनी थी तो यह केस आपके समझ में आ गया होगा कालिल वर्सिस कार्बोलिक स्मोख वाल कमपनी जन्रल ओफर का बहुत अच्छा कीस है यह कई बार पूछा गया है और आगे भी पूछा जा सकता है अब invitation to offer क्या है invitation to offer का मतलब है कि offer करने के लिए जी चीजों का प्रदर्शन किया जाता है मतलब जो चीज़ां demonstrate की जाती है किस बात के लिए कि कोई offer करे कोई proposal दे जितने भी मॉल्स में चीज़ा रखी हुई हैं, वो सब इन्विटेशन टू अफर हैं, जितने भी सबजी बाले सबजी बेच रहे हैं, आप ही कहते हो भाई आलू दे तो पांच किलो, तो ये क्या चीज़ा हैं, चीक है ना, समझ में आ गया, अब फर तो आप लोगों के समझ में आ गया, अब मैं आता हूँ, एक्सेप्टेंस पे, एक्सेप्टेंस या स्वीकृति, देखो, स्वीकृति को थोड़ा सा ऐसे समझो, एक कहवत आप लोगों ने सुनी होगी, एक ग्रेजुएशन में, कि एक्सेप्टेंस बिल्कुल ऐसे है, जैसे माचिस की तीली, और तीली लगाते ही, बिस्फोट हो जाना, मतलग, एक्सेप्टेंस का मतलग, इंप्लाइड और एक्स्प्रेस, कैसी, इंप्लाइड और एक्स्प्रेस, इंप्लाइड बिना, इंप्लाइड बिना सब्दों की, आपके चल्पर से दिखना चाहिए, आपके कंडेक्ट से, express जो आपके सब्दों से हो एक्स्प्रेस जो आपके सब्दों से हो तो acceptance में क्या इस तो है कि जैसे ही acceptance मिलती है kuvण भी चाहे offer हो जैनरल offer हो ततकाल agreement में convert हो जाता है और एग्रिमेंट एंफॉर से वले तो वो कॉंट्राइट है लेकिन एक इंपर्टेंट चीज है कि सेक्शन टू-3-4 इसमें दे रखे हैं एक सब्द है कम्यूनिकेशन क्या सब्द है तो कम्यूनिकेशन तो कम्यूनिकेट एकसेप्टेंस के लिए जैसे एक आदमी ए है कोई प्रपोजल बी को दे रहा है तो यह क्या होना चाहिए इसकी सूचना होनी चाहिए है कि यह ओनी चाहिए सूचना होनी चाहिए ओप ठीक है जब सूचना होगी जब सूचना होगी तो ही कोई चीज एग्रिमेंट या पॉन्ट्रेक्ट में बनेगी ज़़ सूचना नहीं है तो नहीं बनेगी फिर बात आती है सूचना का मतलब क्या है सूचना का मतलब है नौलेज इसके नौलेज में आ गई तो कॉन्ट्रेक्ट या एग्रिमेंट बन जाएगा नौलेज में नहीं आई तो नहीं बनेगा जैसे मालो एक आदमी ने कोई ओफर किया जैसे एक बहुत सिंपल एक्जामपल से लेते हैं एक आदमी ने यह ओफर किया अरे दस रुपे किलो लगाएगा था तर्बूज तभी तेजी से वहां से कोई ट्रक निकला उसकी आवाज में उसे सुनाई नहीं दिया वो बारे रुपे किलो बेच रहा था दस में वो तयार था उसने फिर पूचा हाँ बताओ क्या कह रहे थे वो लगा कुछ नहीं कह रहा था वह तू लगाएगा दस रुपे किलो पड़ा उस वाले से उसने ले लिए तो उसने का मैं दे लेता दस रुपे किलो मतलब नौलेज में आने से पहले आप अपने ओफर को क्या कर सकते हो रिवोक कर सकते हो क्या कर सकते हो रिवोकेशन बोलते हैं इसको तो उससे पहले ही आप अपने इस offer को revoke कर सकते हो communication तो knowledge में ज्ञान में आना ज्ञान में आ गई है ना फिर नहीं कर सकते है बात फिर दूसरी आती है कि acceptance की स्थिति क्या है यह आदमी acceptance कर रहा है तो उसकी स्थिति क्या है कब बनेगा मान लो भी के ज्यान में आ गई न और इसने हां के पर क्या काही हां हां कहते ही बन गया अब प्रशनां आता है कि इसकी हां इसके तक पहुच्च्नी क्या चाहिए जैंग पहुँचनी चाहिए या इसके पही बन गया, नहीं हाँ इसके तक पहुँचनी चाहिए, मालो इसने हाँ की और इसकी हाँ कम्मिनकेशन यहां भी नहीं पहुचा, बाद में कहा नहीं चलो ना कह देते हम, तो इसका भी यहां कम्मिनकेशन होना जरूरी है, यद नहीं होता है तो contact नहीं बनता है थोड़ा सा और चीज माल लो ये सब चीज़ें चिठी से की जाए या mail से email से की जाए ये ने email लिखा प्रस्ता भेज दिया या पहले चिठी देख लेते हैं चिठी लिखी और B के पास भेज दिया अब B इसका revocation B ने B ने उस चिठी में हां कर दी और हां करके चिठी को लेटर को डाल दिया लेटर बॉक्स में अब तो इसकी सक्टी से B की सक्टी से बाहर हो गया वो लेटर अब तो तोड़के नहीं निकाल सकता अब B के लिए तो वो क्या contact वल गया किसके लिए B के लिए B प्रेक नहीं कर सकता आप उसको क्योंको वो हां का लेटर का अड़ चुका है इसमें डाल चुका है लेकिन यदे पत्र यहां से यहां नहीं पहुचे तो तब क्या इसथी होगी या यह उस अपने प्रोबेवेशन को कब तक भी खंडिट कर देता है माणलो इसने चिठी डाली होती अपने लेटर बॉक्स में और चिठी अभी इसी में पड़ी है और यह थोन करके कहता है यह दो दो अब आधा यहां दो अबने आधा रूख को आधा यह आधा यह दो लीए शेके लिए र ये लेटर हेई पढ़ा है या मादलो इसने ए-mai l-kit की आइ-mai l-kit का ले वाट्ट सेप किया को ते रखिया ऐए को यां पेले को मॉट्सेट किया था मैंने एक वो यह मैंने देखा ही नहीं अभी है तो आप मन देखना उसको और मन देखना वहारा सही कर दिया था आजकल तो सिस्टम मा गया है हना डिली जाता भी दई दिलीट फॉर्ट और जैता है है प्रण और हो जाता है कि है टाहिए ओ्सेभ की है या किसी instrument की है जैसे मानलो आपको किसी ने को फोटो बेजा तो आता ना वन्स सीन एक बाद देखने के बाद दूबार आप नहीं देख सकते उसको मानलो आपने ओफर बेजा और उसने बाद देख तो लिया उसने नौलेज में आ गया ना वसके और बुबाद में डिलीट हो गया लेकिन उसने नॉलेज में आना जरूरी था यह यहां तक कापके सबसमझ में आ गया तो देखो कोई आदमी अपने प्रस्ताव को रिवो कब तक कर सकता है जब तक के जो प्रमेज ही है उसके ज्ञान में आने से पहले कभी गी एक्सेप्टेंस को भी कब तक कर सकता है एक के ग्यान में आने से पहले कभी थी लेकिन इसमें इमेल और इमेल देख लिया और उसने भी अपना इमेल भेज़ दिया लेकिन एने ना भी इमेल देखा हो क्योंकि एक के द्वारा इमेल का देखना जरूरी नहीं है क्योंकि इसके पास इमेल आया इसने देखा इसने अपना हां वर दिया ये इसको बाद कर सकेगा को चीज़ को दो तिजे नहीं कहेगा मेरे पास तो आया नहीं तुम्हारा हां अमना का लेटर अरे हमने तो बेज दिया ना सेंडर लिस्ट में देख समझ में आगी है ये । यहीं क्मुश्चन सेकशन में प्रस्ताव का क्मुणिचेशन प्रस्ताव का डिवकशन आपको 2 3,4,5,1,2 सिक्स को देखी की इसमें क्मूछी को च surprise 1 कि फिर आपका इसमें कि अब देखो सेक्शन 10 क्या है कि सेक्शन 10 के संबंद में कल मैंने आपको बताया था इसी पर है पूरा सेक्शन 2H तो एन अग्रिमेंट रिच इस एसा अग्रिमेंट जो कि विदी द्वारा प्रवर्तनी है वो कॉंट्रेक्ट है तो जैसे ही सेक्शन 10 पर जाते हैं तो इसका जवाब जो लिखा हुआ है ना वो सेक्शन 10 में लिखा हुआ है कि वोट एग्रिमेंट्स और कॉंट्रेक्ट कि कौन से करार संविदा है कौन से करार संविदा है यह कहां लिखा हुआ है सेक्शन 10 में लिखा हुआ है तो सेक्शन 10 एक बार पढ़ लो आप लो सेक्शन 10 पढ़ लो पढ़ लिया तो देखो जैसे हम चलते हैं इसमें सेक्शन 10 में तो सबसे पहले कहता है कि ओल एग्रिमेंट्स और कॉंट्रेक्ट अग्रिमेंट्स और कॉंट्रेक्ट सभी इतने भी करार है ना सभी करार संविदा है क्या कहा सभी करार संविदा है यदिवे अब सभी करार संविदा है ये बात कह दी मतलब जो एग्रिमेंट होता है वही कॉंट्रेक्ट होता है लेकिन वह नीचे जो दी हुई कंडिशन्स को फुल्फिल करता हो कि ओल एग्रिमेंट्स और कॉंट्रेक्ट इफ दे आर मेड वाइदा फुरी कंसेंट आप कॉंपिटेंट पार्टी तो पहली बात आई कि कॉंपिटेंट होनी चाहिए पार्टी कि सच्छम पक्षकार होने चाहिए कौंसे सेक्शन में अब पता क्या है सेक्शन 10 को एलोब्रेट करते हैं तो वह सेक्शन 30 तक जाता है एक तरह से कॉंपिटेंट पार्टी सक्षम पक्षकार तो पहली बात तो यह है कि कॉंपिटेंट करने के लिए पार्टी सक्षम होनी चाहिए कहां लिग रही है ऐसा सेक्शन 11 देखो 11 देखो ग्यारे पढ़ो ग्यारे पढ़ो अब दोखो ग्यारे में सक्षमता बता रखी है तो तीन तरह के सक्षम बाद है उसने पहली बात मायनर नहीं होना चाहिए कि नेगेटिव नेगेटिव तौर पर लिखा हुआ है कि मायनर नहीं होना चाहिए इसका मतला नोट मायनर मतला अवैस्क नहीं होना चाहिए इसका कि अवैस्क किया अवैस्क कांट्रेक्ट कर सकता है इस पर अवैस्क की संविदा इसकी संविदा से पाइट चाहिए तो क्या हो यह इस बात को कॉंट्राक्ट एक्ट में एलोबरेट करना ही भूल गए तो 1903 में एक केस डिसाइड किया पीसी ने महरी बीवी कौन सी बीवी महरी बीवी वस्स धर्मोदास गोस यह यादा केस, यह केस कई बार पूछ लेते हैं यह 1903 का केस है यह 1903 का केस है महरी बीवी धर्मोदास गोस इसमें क्या था महरी बीवी का जो हस्वेंड था ना वो एक सेट था हाँ महाजन तो महाजन क्या करता पैसे उदाहर देता था और यह धर्मोदास अवैस्क था इसकी महा इसको हमेसे कंट्रोल करते रहती थी उन्हें लेगे इसको पैसे वैसे मंदिया करो यह लेकिन एक दिन यह चला गया इसका फादर एक्सपार हो गया तो बेटे की जो प्रपर्टी थी वो बेटे के नाम आ गई थी लेकिन वो माइनर था देखने में मेजर लगता प्रपर्टी उसके नाम आ गई तो एक दिन करजा लेने के लिए चला गया धर्म मौरी बीबी के पास मौरी बीबी का स्वेंट ज्यादा ब्याज ब्याज देने पर ज्यादा पैसे दे दिये और ब्याज के चक्कर में तो अब पैसे का क्या होगा लेकर चला गया वो तो धर्मदास जब धर्मदास लेकर चला गया पैसे है तो मौरी बीबी का जो हस्वेंट था उसने मांगे पैसे उनने का पैसे दो उनने का मैं तो कॉंट्रेक्ट करने के लिए सक्षम ही नहीं था उसकी मा को पता चला लड़के धर्मदास को उसकी मा को तो माने लड़ा पहले केस, यह बाद में पहले केस के दोनों पात्रा लग थे, मौरी बीबी का स्वेंट था और धर्मदास की मात था, उसने केस लड़ा, और जब उसने केस लड़ा, चलता रहा केस, उनने का मकान में कैसे देऊंगी, वो तो माइनर था, तो जब यह डिसाइड हुआ, तो मौरी बीबी के केस में कुछ बात हैं, जो क्योंकि कॉन्ट्रेक्ट में लिखी हुई नहीं थे, और जब से लेकर आज तक भी मौरी बीबी की ही नेचर बताता है, कि वाट इस दा नेचर आप दे कॉन्ट्रेक्ट मेड़ बाई दा, माइनर, यद अवेस्क ने कोई संविदा की है, तो क्या उसकी प्रकृति होगी, यह कौन बताएगा, यह मौरी बीबी का केस अभी बताता है, इसलिए यह प्रिंसिपल इस्टेबिस कर रहा है, यह एक तरह से इस एक्ट का ही हिस्सा है, यह केस इसके एक्ट का ही हिस्सा है, तो पहल जो हुआ है जिसमें पैसे उधार लेंगे आए मकान रखके यह तो प्रारंब से ही सुनने है क्या कहां इट इस बॉइड एव इनिश्यो क्या कहां बॉइड एव प्रारंब से ही सुनने है प्रारंब से ही सुनने है प्रारंब से ही सुनने है तो उसके नेचर पर क्या अफर पड़ेगा तो फिर आगे कहां कि यदे माइनर ने कोई कॉंट्रेक्ट कर लिया तो प्रारंब से ही सुनने माना जाएगा साथ में यदे माइनर के पाफ कोई चीज है तो वो तो जब्सकी जा सकती है यदे उसने उड़ा दी तो माइनर के ऊपर कोई केस नहीं किया जाएगा माइनर के साथ कॉंट्रेक्ट करना ही नहीं चाहिए था और यदे कल लिया है ना तो भागते भूत की लंगोटी ही थी पल्ले पड़ जाए वो तो लाया पैसे 14,000 रुपे लाया था 14,000 मेंसे उस समय के 14,000 तो 14,000 मेंसे जो बच गया ना अब उसने तो उड़ा दिया सारे 14,000 तो यद उस पर कुछ है तो ठिना लो और नहीं है तो अब तुम्हारे पास कुछ नहीं कुछ नहीं होगा पैसे का यू कैन नोट रिक वार अब तो माइनर के साथ होगा कैसे यह बात अब पुरानी होगी लेकिन होते थे अब क्या परानी हो गई कैसे हो गई परानी आदार कार्ड लगता है कि मालो किसी ने आदार कार्ड जूंटा लगाया चीटिंग है और और आने बाले टाइम में यह सब चीजें लगवा खतम हो जाएं क्योंकि आप करी नहीं सखोगे अज़कर सिस्टम मारे है अजय Самय जैसे कर आप लेकर चले लिखूब यहां तो उब यह झाऊज दू इढले लेकर आएगा आपकी प्लेट पे लगाएगा उसपलेट को बोलते हाई स्रीक्यॉर्टरी प्लेट अब्ले में च्छैंसरा नहीं ऑन पार फ्लेट लगने के लिए कहा गया क्या करते मसीन है उसको लगाते लगाते ही पूरी डिटेल आ जाएगी कौन की कार है किस नाम से कबली इसका पॉलिशन सभी है कि नहीं इंस्वरेंस है कि नहीं आपको कुछ रखने जरूद नहीं है ड्रैविंग लाइसेंस रखने जरूद आपने डिग लॉकर में रख रखा है तो उतना हाथ में लेकर रख रहें सारे पर्स में ले जाने के मोटा सा पर्स करने की जरूद नहीं है और हमें तो मेरे द्वाद पड़ी में रखता हूं तो आने वाले ताइम में यह सब चीजे हैं, खत्म हो जाएगी, क्योंकि आधार कार्ड, आधार कार्ड किससे बना है हमारे DNA से, यह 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 दिखाई देते हैं नहीं है, चिन्न, यह DNA के रूप है, और एक का रूप किसी से नहीं मिलता संसार में, करीब साथ अरव जनता रहती है इस प्रश्वी पर कितनी, साथ अरव, करीब साथ सो करोड, कितने, साथ सो करोड लोग रहते हैं, और साथ सो करोड का मैच नहीं करता, इसके अलावा और भी चीज़ा है जो मैच नहीं करती, रेटिना भी मैच नहीं करती, तो आपने देखा, वह आखों के फोटो लिए थे उन्होंने आखों के फोटो लिए ना तो आइस से कनेक्ट किया है उसको तो यह कंसेप्ट चलता था अमरी काम है मनमान सिंग को लगा कि यह तो बहुत संदर चीज़ है लेकिन इसका पहले बहुत ब्रोध हुआ हमारे इस पर भी रिट्वी पेस हुए सुप्रीम कोट में गए कि हमारे राइट टू प्रेवेसी खतम हो जाए सब कुछ सरकार को पता लग जाएगा यह लग जाएगा तो सरका पूरा कम्प्रीट डेटा है कि देटा चोड़ी हो जाएगा और यह तो है भोति क्रांतिकारी प्रवर्तन था यहां पहला कि आदार कार्ड कि कहां जारी हुआ था है कि का सुरू किया कि नाम दिया है अधार नंबर तो इसको है यूनिक नंबर है कि इस लोगों को अपना यूनिक नंबर याद है यह एक दो पांच अरे कुछ मोबाइल नंबर याद हो यह तो याद कर लो कि मोबाइल नंबर याद होनो वो तो एक ही रहेगा पुरी जिंदी की चेंज होगा नहीं अधार यूनिक नंबर है दोसा में हुआ था सोनिया गांदी मनमोन सिंग आये थे यह नहीं हुआ था यह दोसा में जीके के कुछ्चन है यह दोसा में भारत में भारत का यहीं हुआ था भाई सबसे पहले सबसे पहले इसका बिरोध किया था हमारे बरत्वान प्रदान मंत्री जी ने बहुत बिरोध किया था क्या अब सारी प्राइबेशी खतम हो जाएगी कि अब अधार से लिंक हो गए हुआ कweg कट से डालते हैं सब कुछ आपके अपके अकाउंड वेकाउंट सब पता है उन्हें इसका है का तो फॉर्छ पता है कि तो शैसे घारी ओंद है यह आ relates आप जैसे जो दो तीन तीन जगह बोटर आइटी जैसे गाओं में बन वाले ते यहां भी बन वाले ते यह भी खसम हो जायगा अभी आधार से link हो रहा है और आने वाला तो यह गवर्ण जाला जो कर रहे हैं वो भी नहीं होगा तो एक तो प्रारम से ही सुनने होगा दूसरा आप रिकवर भी नहीं कर सकेंगे है जहाब कर सकेंगे एक पर नहीं कर सकेंगे कोई रेमेड नहीं है मौरी बीभी के मामले में इस्ताए किया कि कोई जा माल मुझे जैसे मान ने कोई कॉन्टरेक्ट किया और अम बूम मेजर बन गया अब उस तक बार्वाउंडिंग है मान अब मान मान ने मैने मान था मेजर हो गया मैंने पहले कोई कॉन्टरर्क कर लिया था कि मैं अपना मकाम तुम्हें बेच दूँगा जब किया, तब तो मैं माइनर था, और फिर मैं मेजर हो गया, तो उस कॉन्ट्रेक्ट का क्या, जो माइनर के टाइम पर किया था, उसकी कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन टी-पी में आपने एक सेक्शन पढ़ा था, जो पहले ओनर नहीं था, बाद में ओनर बन गया, जो पहले ओनर नहीं था, बाद में ओनर बन गया, तो क्या माइनर का कॉन्ट्रेक्ट वहाँ भी इस तरह सयोग करेगा, जैसे जो ओनर नहीं था, उसने उस समय, जैसे मकान का मालिक, जो 17 साल का है, उसने मकान बेच दिया, लेकिन अभी तो चुकि ओनर नहीं था, बाद में सक्षम हो गया, तो क्या 43 वा लागू होगा, नहीं लागू होगा, क्योंकि माइनर के टाइम पर की हुई, यह सब इस्थापी 30 माइनर के टाइम पर की हुई किसी भी गत्विदी को रेक्टिफाई नहीं करता, अन्धिता तो माइनर के सारे कॉंट्रेक्ट बैलिट हो जाते, बड़े होते ही, लोग इंतियार करते हैं चलब इंतियार कर लेते हैं इसका, समझ में आगे मौरी बीबी का केस, किसी को कोई इश्यू, मौरी बाले में सही है, यहां तक का समझ में आगे हैं, तो एक तो अवैस्क नहीं होना चाहिए, दूसरा, यह अटा रहा हूं है, कि वो अस्वास्त चित्त नहीं होना चाहिए, अंसांग माइन नहीं होना चाहिए, का मतलब क्या है, जो जिस समय कउंट्रेक्ट किया गया था, उस समय, अंसांग माइन, जिस समय कीजी कोंट्रेक्ट किया गया, उस समय, सम्मिधास्य होने वाले प्रभावावां को नहीं समगता था परलब he was not aware of consequences which raised from contract तो कभी कभी आपने देखा है कि साथ सराब पिलाई थी मेरे को तो है ना सराब पिलाई और सराब पिलाके सराब पिलाके मेरे से साइन करा लिया क्या पिलाके सराब पिलाके साइन करा लिया तो प्रश्न उठता है कि सराब पिलाके सायन करा लिए तो उस समय किस्तिति क्या थी कि क्या वो समझ रहा था सराब करना से मुझे पता ही नहीं था मैंने घर बेच दिया कहां सायन करा है कि तो ऐसे कॉंट्रैक्ट वोडेबल होते हैं कैसे होते हैं सून्ने करनी सम्मिदा होती है तो तो जिस समय कॉंट्रैक्ट कर रहे थे उस समय कि अब इसी दिख्या है कि जब आदमी को सराब पढ़ा दी है कुछ वे तो इंटॉक्सिकेटिट कंडिशन में होता है तो उसके पास यह ऑप्सन है कि वो जो ट्रांजिक्शन हुआ था उस ट्रांजिक्शन को वाड डिकलिया कराने का तो इसको बोलते हैं वाइडेवल क्य कराया जा सके वाइडेवल का क्या अर्थ होता है जिसे वॉइड कराया सून निकरनी का अर्थ है जिसे सून गोसित कराया जा सके कि सून निकरनी सब्द का अर्थ क्या है जिसे सून गोसित कराया जा सके तो जो इस तरह की कंडिशन में अन्सांड माइंड है देखो जैसे इस्पेसिव रिलीफ हैक्ट में एक सेक्शन है 27 कौन सा 27 तो कोई भी कॉंट्रेक्ट जब तक उसके लिए एप्लिकेशन नहीं आई है ना जब तक गोसित नहीं करा है तब तक अस्तित्त में रहता है आपको word declare कराना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा word declare कराना पड़ेगा तीसरी चीज और कहता है इसे दिवालिया गोसित ना किया गया हो क्या not declare इंसॉल्मेंट इंसॉल्मेंट समस्ते दिवालिया दिवालिया इंसॉल्मेंट का मतलब है कि जिसके पास इसने कह दिया स्विकार कर लिया है जी अब मेरे पास कुछ नहीं है कि मेरे नाम से जो प्रपर्टी और वो तुम ले लो है जिसको देनी हो दे-देना मेरे पास अंच नहीं कोंब ई Whats up कोकुछ कोट इन्सॉल्मेंट कोड है अपने मन से करती है गोसित या कोसित करवाना पड़ताए उस को कि आदमी को खुद को करवाना पड़ता है कि या होता है इसे पचास जार रुपए लिए पोट ने का भाई पैसे दे इसके कि CHSE पी सी में 36 पेए बेज पैसे को नहीं दे रहा कि या उस نے का मैं जेल नहीं जाना चाहता इसको थिए ओधर कीहा किया करWオगे वहुले मेरे पास कुछ नहीं के धर कि नहीं है इसके है धर डो अब्रों यह थे दो नहीं दे लुभा तो हम में तुम्हें सेरह मेरे को ताइम कनो चुनत करा ले तो झोषित खुद कराना पड़ता है jadi है कि अपने उसने अपने आपको दिवाली गोशित जब कोई आदमी अपने दिवाली औशफित करा लेता है ला ser 김 कितना भी करजा दिवाला निकलने का मतलब है अब उसके पास कोई प्रॉपर्टी नहीं तो यह समझ में आगे तो सबसे पहले कॉंपिटेंट कौन है कौन नहीं है कि और कॉंपिटेंट एक्सेप्ट माइन अंसांड माइंड और इंसॉल्मेंट यह तीन कॉंपिटेंट करने के लिए सक्षम नहीं है यह तो सब लोग कॉंपिटेंट होते हैं क्या समझ मैं है कि और पर संसार कॉंपिटेंट टू मेंके कि सिवाए तीन को छोड़का अवैस्क में मौरी भी भी समझ में आगे आपके देखो यह सौर्ड नोट्स है ना थोड़े थोड़े लिखते चले जाना सीदे एक्स से नहीं उठा पाऊगे नोट्स दिये हुए हैं यह जितनी बाते मैं बोलाओ मेरे अपने सब कुछ दिया हुआ है लेकिन यह ब्रीफ में नहीं लिख पाऊगे आप जो उल्टे शीले जैसे बनाते चले जाओ लिखते चले जाओ इसे कमारे पास रहेंगे सिर्फ कथा सुनोगे ना कथा से कुछ नहीं होगा कथा उड़ जाएगी का इसमेंट सिर्फ सुनते रहते हैं ठीक है अड़ प्रबचन तो अच्छा लगता है और बहुत अच्छे लगते हानी दाने लगती हाराम से कुछ अ क्या हुआ था तो पता लगता कुछ नहीं हुआ था आपने पता क्या हुआ देखो आ हाँ वही आए बता दी ना भी इसी लिए तो लिया था मैने वुह अधृर कौशी कें वाला एसटा है अन्साउंड नैस को एक्स्पलेन किया दूरी से से सेख्शन ओपां गयरे बनाई होना वारे में बता कौन को पर अधूरी है या नहीं है अन्साउंड को इस-पश्ट किया जो समस्ता नहीं है तो बात समझ की है किसकी है अब वो समझ चाहे इंटॉक्सिकेकट में एक समय, नहीं कर सकता है इसका मतलब क्या है , क्या कोई आदमी ऐसा हो सकता हुए गटे सभी एग़णे ने फुट इक रचित çekaves तो जब Zach ृकी समय किया content सॉइए अजश्क ज़नी देखी दिना तो इसलिम नहीं देखी ति कि देखी दिना इन्ट वो थोड़ी देर बहुत सही हो जाता है कि ये क्या हो रहा है एक रोग है स्रिजनोफरेनिया वो उस रोग से पीडित था यह हमारे इसमें लौ में भी आता है स्रिजनोफरेनिया पर जो स्रिजनोफरेनिया के मरीज है जिनकी याददास्त उनको बोलते हैं खंडिस खंडित मनस्ता तो खंडित मन तो खंडित मन वाले भी अंसाउंड ही माले गए अच्छा अंसाउंडनेस जुरूरी नहीं है कि मेडिकल अंसाउंडनेस की बात नहीं कर रहा है कोई आदमी किसी चंड अंसाउंड हो सकता है आपने आई पीची पड़ी थी ना पता है आई पीची में तो इस पर बहुत ध्यान रखा क्यों रखा जो प्रवोक हो गया उसको भी इसी स्रेनी का माना गया प्रवोकेशन तो प्रवोकेशन की इस्तिति में क्या कर दिया उसके दायत्तु को कम कर दिया बताया था प्रवोकेशन में और प्रवोकेशन में किया हुआ कार रे जैसे हत्या है तो हत्या में पांट एक्सेप्शन दे रखे हैं पांच सेक्शन 300 में तो सेक्शन 300 में एक्सेप्शन जो दे रखे हैं उनमें तो उससे कहा कि ऐसा आदमी क्या नहीं रह जाता है कि मानलोग कोई प्रोवोग हो गया आंत्म सक्ति की जो कंट्रोलिंग पावर थी आंत्म सही हम से बाहर हो गया तो उसको मर्डर में न ले जाके कहां लेके गए कल्पेबल हूमिसाइट में ले गए यह पढ़ा था ना पढ़ाया था तो ट्वेल भी आ गया अब थर्टीन में सुतन्प्रसेंबत में क्या कहां था ए कि कैसी कंसेंट इस वा यहां तो थे रहे पर जह आप हुए तो सभाटन्द सेहमती होनी चाहिए तो सहमती चुब 14 में दे रखी है लेकिन 13 में सम्मती दे रखी है किया दे रखी है सम्मती तो सम्मती स्वतंद सेहमती की जगे पर सबसे पहले दिया उन्होंने सहमती को इसपश्ट किया जब कॉंट्रेक्ट करने वाले लोग एकी बात पर एकी भाव से सहमत होते हैं कैसे एकी बात और एकी भाव पर सहमत होना वाला सेम थिंग और विद सेम सेंस जहाना आ रहा है मैंने एक यह एक्जामपल पता दिया था एक आत्मी था जो गन बेचने का काम करता था क्या करता था गन्स बेचता था कि उसके पास एक गया कि मेरे वो गन से खरीदनी है कि वह खरीद लो कि मैंने अभी नहीं नहीं दुकान डाली है कि मेरे पास तीन और भी आ गए हैं तो बताओ आप एक ट्रक गन मरके ले जानी कितने रुपेल कि उसने रेट थोड़ी महंगी लगाई तो बला मैं थे तर तेन ही लोगाँ अभी मेरे पास तीन और देज फिर ऐसी दीमी दीमी बहुत महंगी लगा रहा हुआर वह उता कि टीन ले जाओ इससे कम नहीं तैँ यह वापस आजिया ए ने क्या किया मैल किया इसको उसमें मेल नहीं चलता था, तार चलता था, तार किया, और तार करते वक्त क्या कहा, क्या देखो, के प्लीस सेंड दी गंस, दी अक मने वही दी माने वही वाली गंस बेज दो तो उसने सोचा दी गंस लिखाया स्ने तो उसने पूरा पूरा ट्रक भर के भेज़ दिया कि इसने के दी लेज़ गवाया तो यह लिखना चाहता था थी ज़ी आठ वेज़ कहा दीज़ photographical बहर दिया अब ट्रक खड़ा कर दिया उनने का भाई पैसे दो पूरे ट्रक के आपको माल लेना पड़ेगा मामला कोट में चला गया तो उनने का सर मैं इनके पास गया था फैक्स उन्हों रखे मैं गया था मैंने कहा था प्लीज सेंड मी त्री गंस गलती से उसने दी लिख दिया जिस ओसे कश्च कराया था तो कोट ने कहा के ही not basis नोट बाॉंट क्योंकि से econ 13 श्मवत स्वाच्ठ करता है दोनों के वो कुछ मांग रहा था आप कुछ दे रहे थे हैं यह वो कुछ मांग रहा था तु पहली बात तो, कर् сним कंसींट ख TV नहीं है फिरी की तो बात अलग हुई क्या हुई को कर देढ़ मोई फिर सेुक्सन चौदे कैना कि प्रीक कंसेंट क्या है तो उसने कह आ तो जो ऐसी कंसेंट है कि जो सेट्छन 15 में परिवासित प्रोपिणन से संमंदत नहीं होनी चाहिए कॉर्जन नहीं होना चाहिए जारा सोले में परवासित अंडू इंफ्लेंस नहीं होना चाहिए जारा सत्रह में परवासित कपट से प्रवावित नहीं होनी चाहिए जारा अठारे में परवासित मिस रपरेजेंटेशन से प्रवावित और दारा टुंटी स 22 तक कि भूर से प्रभावित नहीं होना चाहिए कि 14 याद हो गया पढ़ो 13 14 पढ़ो पढ़ा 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 पढ़ लिया करो कि सिंपल एक्ट है यह कोंट्रैक्ट इसलिए पढ़ा जाता है थोड़ा से इंट्रेस्टिंग और सिंपल होता है तो इसमें आप देखो होगे आपके में आपको सबसे पहले कॉंट्रैक्स गतेते है री को सबसे पहले कॉंट्रैक्ट भें के सारे टूर कॉंट्रैक्ट बढ़ा रहे हो था है कि अधिए कि समझ में तो आ रहा है वैसे हुँ कर रहे हो आ रहे हैं कि अधिए कि अधिए कि अधिए कि अधिए कि अधिए तो मैंने चोद्य भी बढ़ा दिया अब आता है सेक्शन 15 यहां पर प्रपीडन या कॉर्जन की डेफिनिशन दे रखें कि यह कोर्जन क्या होता है यह को भारती धंड साहिता में परिवासित कोई अपराद करना करने की करने का प्यास जो आइपीसी में ओफेंस दिया हुआ है करके कोई कॉंट्रेक्ट करना तो भारती धंड साहिता में आइपीसी में जो ओफेंस दिये हुए हैं एक तो कमिट क्राइम वाले हैं अपराद करना या उनकी धंकिया है प्रपीनन या तो धंकी है या प्रयास है तीनी तरह के तॉफेंस है करना धंकी प्रयास तो इनमेंसे कोई सापराद आता हो उससे कॉंट्रेक्ट किया गया हो तो प्रपीनन हाथ-पैर तोड़ दूँगा कॉंट्रेक्ट कर ले तो काई में जाएगा तो वो प्रभावित किस से हो गया कॉर्जन से और सेक्शन 14 क्या कहता है कि कॉर्जन से प्रभावित है तो फ्री गंसे नहीं है और सेक्शन 10 क्या कहता है कि फ्री गंसे नहीं चाहिए नहीं तो कॉंट्रेक्ट वेकार है तो मालों कर भी लिया किसी ने और्जन से कर भी लिए सब क्या होगा आगे दे रखा उसका प्रभाब तो ऐसे आको ब्रीक्रास करा सकता है त्रणा सब्सक्त ह manufactory क्या करा सकता झाशर सिorsa मैं एक गाड़ी खरीदने वाला कि इसका देखते नहीं हो आप जाके घर कर तो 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 नहीं बताए थे अरत तू क्या सब रहा है मेरे मेरे में कुछ भी नहीं भूलता जो मैं पढ़ा रहा होता हूं ना सब फीड है यह जैसे कि इलेक्ट्रोनिक डिवाइस फीड होता ना एक-एक सब्द फीड रहता है मेरे मेरी मेमोरी वाकई में बहुत अच्छी है आप लोगों को भी ये कहना चाहिए तो बहुत बहुत दन्य Bor तुने अच्छी प्यारी मेरी अगूलत ≤ो दू जाए deve ऐसा कहोगे तो गवर्ड हो जाएगी मस्त उसको लगा चाल बूल जाते हैं चल बुलाते ही और बूल जागा टमाटर लेने आए था कि समझे वागया तो सेक्षिन 14 बताता है कि यह प्री कंसेंट होनी चाहिए इनिन में तो पंद्रह ने कहा आप लेधी प्रपी टन सोल ने कहा अंडी इंफ्लुएंस क्या कहा अंडी इंफ्लुएंस यह को अंडी इंफ्लुएंस क्या होता है इसको हिंदी मोलते है असम्यकसर अगले अटी उन्डी इन्फिलेंस इसको और नाम दे सकते हैं मजबूरी का फायदा उठाना किया रहा है मझबूरी का फायदा उठाना, उसको बलता है UNDe影 Influence, मतलब एक पार्टी दूसरी पार्टी को अधिसासित या डॉमिनेट करने की पोजिशन, क्या है एक पार्टी द्वारा दूसी पार्टी को डॉमिनेट करने की पोजिशन अब डॉमिनेट करने की पोजिशन किसी व्यक्ति की कब होती है कि एक रिलेशंशिप होती है फिडिश्टरी रिलेशंशिप कौनसी रिलेशंशिप फिडिश्री रिलेशंशिप हिंदी में क्या बोलेंगे लेट्स वास एक संबंद पढ़ लिया सोला में कोई चीज ऐसी है जो आप पूछना चाहते हूं इसक्षिंश इसब्रा अब यहां पर फ्रोट की डेफिनेशन दे रखी जहां आ रहा हो आई-पी-सी में फ्रोड लैंट की डेफिनेशन दे रखी थी कि अचाहीं कपट पूर्वग कर्यों तो कपट पूर्वग कर्ते कसे किया गया कार्ب पूरव गहलाता है कहां दे रखी कपट के आशा कीया गया कोई कार्ण कपट पूर्व कहलाता है मतलब पूरी coalition नहीं है यहां तो चतम से किया गया फ्रॉड है लेकिन फ्रॉड जया यह तो इसे सेक्षन सत्रह कॉंट्राक्ट में दिया हुआ है कि दिया हुआ है तो एक तरह से जो चीटिंग की डेफिनेशन है ना चीटिंग की डेफिनेशन चार सो पंद्रह में किमिनल में जो चीटिंग की डेफिनेशन है करीब करीब फ्रॉड की डेफिनेशन वही है लेकिन सिविल मामलां में जब बोलेंगे तो उसे फ्रॉड बोलेंगे किमिनल मामले में बोलेंगे तो चीटिंग बोलेंगे कई बार कि जो नहीं है उसको पढ़ते हैं तो कंसीलमेंट है जो चीज है उसको छुपाना और जो नहीं है उसको बताना तो एक तरह से क्या है एक्टिव कंसीलमेंट ऑफ फैक्ट्स क्या है एक्टिव कंसीलमेंट ऑफ मत तत्यों का सक्रिय चिपाव कैसा चिपाव सामान चिपाव नहीं सक्रिय चिपाव सत्थियों का एक तो सक्री छुपाव हो तो फ्रॉड हो जाएगा दूसरा जो बात कही गई है जो बात कही गई है यदे फ्रॉड न किया गया होता तो साइद वह सहमत न होता मतलब यह तक्त्यों को न चुपाया गया होता तो सहमत न होता यही बात given not to fit it तो जो पूरा नहीं करने के एरादे से कोई promise दी जाये लगप promise not to fit it तो वो भी क्या माना जाएगा fraud माना जाएगा जीसमें पाँच है न कौन कौन सा और रह गया हाँ deceit अब आसे तो deceit भी वोई है जैसे deceit दोका क्या चीज एक सब्द पढ़ायता ना IPC में डिसेप्शन दोके को क्या बोलते हैं डिसेप्शन क्या बोलते हैं दोके को डिसेप्शन डिसेप्शन का मतलब भी वही है तो कंसील दाफेक्ट्स तत्यों को छुपा लेना यह दो कोई कहे न एक लाइन में कि वोट इस दे मीनिंग आप फ्रॉड तत्यों का छुपाना ही फ्रॉड है तो फ्रॉड करके कोई कॉन्ट्रैक्ट किया जाए तो क्या माना जाएगा वोट इविनीशों नहीं है यह यह वोडेबल है यह सारे कौन से चल लाए वोडेवल मानलों कोई कॉन्ट्रैक्ट कर लिया तो जो पीड़ित पक्ष है उस पीड़ित पक्ष को कोट में जाकर यह दावा करने का अधिकार है कि वो कहे कि साव यह फ्रॉड से कॉन्ट्रैक्ट किया गया और इस कॉन्ट्रैक्ट को वाइड डिक्लियर कर दिया जाए तो इपल डिपेंड ऑन तो पार्टी हुई विक्टिम जो पीड़ित है और क्या रह गया फ्रॉड पढ़ दिया न सारा समझ में आगा कोई लायन ऐसी है जो समझ में नहीं आई हो कि कि ऐसा कोई भी ग्रिमेंट या कोंट्राइक्ट शोलाट है ओड टेफिनिछन में आता हो या ना उता हो सो जितने भी डिक्लियरुड प्रांजिक्शन्स हैं वो फ्रॉड की स्रेले में हैं आएं एक है सेक्षन अठारा तोले हो सत्रे हो अठारा है हाँ साइलेंस वाला भी समझ लूँ चुप रहना फ्रॉड नहीं है चुप रहना फ्रॉड नहीं है है लेकिन चुप रहना बोलने के बराबर हो जाए तो अफ्रॉड हो जाएगा चुप रहना जैसे एक मामला था एक लड़की दिल्ली में सब्सक्राइब करने के लिए आई बहुत अच्छे घर से थी एक लड़का था जिसने कभी मेंस दिया हुआ था तो उस लड़के के साथ चकर सब काटते रहते हैं अब यह बता देगा जब कोचिंग और लेड़ी ले रखी थी कोचिंग कोचिंग ले रखी है तो ऐसे के चकर काटने का कोई मतलब नहीं था बलकि अच्छे लेक्ट हो के आई एस बन भी गया हो तो उसके वी चकर क्यों काटना वो पास हो गया है लेकिन वो गायड नहीं कर सकता थीक है वो किसी की गायड़न्स से जैसे उते हैं जहां से जटके से यहां कूद गया लेकिन ही इस नॉट कॉम्पिटेंट तो गायड़ अधर्स और जो कुछ भी उसने किया वो किसी और ने उसे करवा है इसलिए हो गया अधर्स एक लड़की और यह सोच के यह सलेक्ट हो गया है अब क्या है कि कुछ दिन तो मेंस दे रखा तब तो बताता है मेंस दे रहा हूं थोटे दिन बाद उसे ने और तायम निकल गया अब के बार प्री नहीं निकला तो उसे ने देखा कि यार इस बात में बड़ा घस हैं तो बोले के उसने बढ़िए करना सुरू कर दिया कि नहीं दिन भी मेरा सेलेक्शन हो गया को आप कुराय लिस्ट में हो गया और बहार हुआ है कि ऐसे ही कि लड़कियां भी चकर में ऐसे चकर काट रही तो उनमेंसे एक लड़की जो बड़े सम्रद्ध परिवार की थी इसने कहा कि कि पहले तो कि उसने कहा कि एक दिन वो जब कहीं बैठे होंगे चाहिपी रहे होंगे तो उसने कहा कि आपका तो सेलेक्शन हो गया अधायर सेलेक्शन अलेक्शन क्या बात करने हैं अपने बैठें कॉफी प्योंगा उसने का चलो ठीक है उसने प्रस्ताव रखा उस लड़की को लड़की से वह मैंने बेज दिया देखके लेगए कि आठीक एक बेज दाना पर वो मैंने भेज दिया कि मैंने तो तरह हम सास्थी बेज दिया कि आ गया था कुछ में बेज है चीक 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 तो उसने आई एस लड़का है तो उसने प्रस्ताव रख दिया लड़के में आप से साधी करना चाहते हैं को लियार बहुत सारे प्रपोजर आ रहे हैं पता नहीं मम्मी किसको सेलेक्ट करेगी आ एक भी नहीं गा था मम्मी सेलेक्ट करेगी मैं खुदी कह रहे हूं आप से आप क्यों चक्कर में पढ़ रहे हैं उसे थोड़ी सी और ज्यादा लगी कि आई एस लड़का हाथ से निकल जाएगा और उसने अपने ममी पापा से कह का कि साधी हो गई तो नहीं गहर घरबालों को बलाने जुरूते मैं तो क्या थोड़े से ये सिब्ल सर्विसिस की तैयारी से थोड़ा सा अलग टाइप का हो गया हूं और यह मैं दहेज और यह सब उसमें नहीं पढ़ता मैं तो बहुत सिं आपके घरबाली तो कोई आएगा नहीं मैंने किसी को नहीं बलाना लड़की घरबाली दो चाराई और कोट मेरिश करते लड़की साधी हो गई तो बले आपकी जॉइनिंग कब आ रही है को बले हाँ जल्दी देखते हैं कब आ रही है तालता एक जूट को कपता टाल हो साधी हो अब वो तो सेलेक्ट नहीं हुआ था ना कि उसने लड़की को बाद में सपता लग गए तो उसने कहा कि मेरे साथ में फ्रॉड किया है और वह सारी अपनी प्लीटिंग में लिखी हम वहाँ बैठे थे ये सलेक्ट की वह कभी शरॕकी लेकिन का देखर नहीं कहानें कौने के कंटाख्स से इस पास्ट होगाता फ्रॉड continent तो केवल है मतलब ना बोलने के बराबर हो जाया तो अफ्रॉड हो जाएगा ना बोलना जैसे उसने कहा अरे यार क्या पढ़ाईगी और उसकी सेलेक्शन की बात है कर रहे है कौफी पियो न भी तो तो न बोलना बोलने के बराबर रहे हैं कैसे हैं बैसे इस पर समझ मैं आगया है बहुत साइलेंस इस नोट फ्रॉड वट आम सेंग के साइलेंस इस नोट फ्रॉड बट साइलेंस इस इक्वल तो स्पीक इटसल बिकम फ्रॉड न बोलना बोलने के बराबर हो जाएगा समझ मैं आगया मिस रिपजेंटेशन क्या होता है कि ब्रेक के बाद कर भी अभी तरह हूं कि नो इश्यू कि मिस्रप्रजेंटेशन तो यह मिस्रप्रजेंटेशन क्या है मिस्रप्रजेंटेशन सामा निभासा में कहें दोका न देने के आसे से लगाईगी गप मैंने अपने सुत्र बढ़ा रखे हैं जिससे के दिमाग में फिट हो जाए ऐसी गप जो दोका देने का अरादा तो नहीं है लेकिन कुछ लोग होते हैं न मतलब लंबी लंबी हाक ना लंबी लंबी फैक ना उनको बोलते हैं प्रजेंटेशन है मतलब मतलब है फ्राड करने का कोई रादा नहीं होता दिर लेज नो इंटेंशन दो फ्राड लेकिन उनके हिजक से ऐसा हो जाता है तो कॉंट्रॉक्र्णिक पिल्कुल काच्च के वरतन की तरह थे उनके था हो रहा है ना उनकी गप से तो ये मिस्रिपर समझा जाएगा क्या समझा जाएगा मिस्रेपरजेंटेशन सब्सक्राइब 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 कर दो एक बार कि अधी कि सुप्रीम कोट गया तो वहां देखा कि 80-90 परसेंट लोग सिर्फ पहस भी कर रहे हैं टैब लेके एड़ोकेट्स पहले क्या होता तो फाइल अड़का आए अब क्या जैसे एक फाइल हो गई है तो यह बड़ी फाइल होती है ना तो बसते के बसते जाते वह धेर हो जाता है रखने की जगे नहीं होती है क्योंकि डॉकुमेंट्स दिखाने पड़ते हैं कोई बहस में अच्छा चीज़ें होती है इतनी सारी और दो मिनटी चलेगा लेकित पता नहीं वो क्या पूछ ले जिसकी बहुत अच्छी नहीं होती ना बहुत अच्छा एड़ोकेट भी नहीं बन सकता क्योंकि जो पूछे उसे पता होना चाहिए वह उस पेज पर लिख रहा है लगा फाइल इतनी मजबूत का तरीक इस त्यार करके जानी चाहिए वो तो दो तिन कुश्चन पूछते है उसके आदार पर इडिशन दे देते हैं अब एड़ोकेट ने कुछ पूछा वो जजज ने कुछ पूछा एड़ोकेट को पता ही नहीं कहां लिख रहा है तो इतनी बढ़िया फाइल करके जाते हैं वहां यह लिखा है वो लिखा और सुप्रीम कोट की जज तो क्या पढ़ और है 19 कि इसमें क्या दे रखाए प्रभाव क्या दे रखार किस चीज का है कि मलlles बॉल नप्रभाव तो यह वैसे जठके पर बोल कि प्रवाब कि मुजा कि सीज की देग रहा है वह किस इस का है कि कि तीन सेक्षन का प्रभाव है इसमें कि पंद्रह कि सत्रह इंपोर्टेंट ज्यान दखना यह क्योंकि फिर उन्नीस ए और वनी हुई है उसमें सूलै का है पंद्रहände सत्रह अठारह है तो पंद्रहां सत्रहार इंठार नहीं इसका प्रभाव कैसा है जेछ आपके देमाग में आ रहा हुआ फिर भाई 16 के लिए अलग क्यों बनाया प्रवाव तो उसके लिए प्रवाव इसक्षन शोले का प्रवाव 19 ए में ले रखा है 19 तो समझ में आगया ना 19 पढ़ो 19 पढ़ लिया Colorado i a m a section 16 का प्रभाव मैं ऑन्टियु निस ये में और उननिस में क्या अंटर है किस तरह का और देक्ट मना जाएगा वरेड वरेड आर और कि नहीं बंगाव यह अंतर कहां इस में लिख़ेते तो एक यह भी है अंडी इंफ्लेंस में कोई बैनिफिट उठा लिया है मालो आपका एक प्लॉट था इसे कम मैं नहीं दूगा नहीं यार इतने में दे दो अब मैंने ले लिया आप से और अधिसासित करने की स्थिति में था इसमें एक लश्टेशन दे रखा है सेक्शन सोले में उससे मुझे कौन बता देगा एक लड़की है जो अभी अभी वालिग हुई है इसको कोई समझा सकता है क्या किया रही है यह हाँ उसमें अभी वालिग हुई है न तो उसको जानकारी नहीं है और उसकी समझ को इसाब से बनाया कि भई अभी वालिग हुई है और पिता को जानकारी है कि गोड़ा कैसा है पागल है जैसे कोई सामान बेचने जाते है न अब मानलो कोई आदमी है अपना गोड़ा बेचने गया उसके लटका ले पागल गोड़ा कोई खरीदेगा क्या मानलो उसके गले में गटका रखा है पागल गोड़ा या अपने गोड़े की सारी कमिया कमिया लिख दी उसने तो कोई खरीदेगा क्या फित तो गवर्ण हो जाएगी ना कोई खरीदेगा ही नहीं यहां है जैसे एक केस चीटिंग में बताया था और वह दार भी है एक पिता होताएं अपने बेटी की साधि करने जाता है ऑग पिता है बेटी की साधि करने गया उसने लड़के को देखा है कि साधी तय हो गई साधी हो गई दमाद ने पिता के उपर केस किया बात में इस बात का केस किया कि तुम्हारी लड़की पहले से गर्बती थी और आपने मेरे दे को बताया नहीं साधी कर दी तो ये केस चलेगा क्या किता अपनी पुत्री की कमियों को क्यों बतायेगा यहाँ एक कंसेप्ट है क्येता साथधान उसे ही साथधान होना चाहिए था लेकिन क्या वो पूचेगा तुम्हारा गोड़ा पागल ना हो तो मैं तुम्हारा गोड़ा खरीद लूँ देखो ना सेक्शन 19a पर जाते हैं तो 19a में यह बताया हुआ है कि जब अधिसासित करने की जब किसी व्यक्ति की इस्थिती होती है एक पार्टी दूसरी पार्टी को डॉमिनेट करने की इस्थिती होती है और पॉंटेक्ट कर लिया गया है तो सबसे पहले यह देखना पड़ेगा कि क्या डॉमिनेट करने की वह इस्थिती में था या नहीं और ध्यान आ रहा होगा आपको बड़न अप्रूफ एक सो एक सो दो के बारे में नहीं पूछ रहा मैं को मैं 111 के वारे में पूछ रहा हूं कि यदे मामला कोई अंडी इंफ्लेशंच से आया है एक पक्ष दूसरे पक्ष को अधसासित करने की स्थिती में है तो उसी को साबित करना होगा कि वह अधसासित करने की स्थिती में नहीं था तो सिविल के लिए पूछ रहा है कि एक पार्टी दूसी पार्टी को डॉमिनेट करने की पोजिशन में नहीं थी तो उसको किसको सावित करना पड़ेगा उसमें एक दस्टान था न एड्वोकेट वाला एड्वोकेट वाला एक लश्टेशन था तो प्लीज भूलो मत इतर पढ़ रहें तो मैं सब चीजों को जोड़ दूँगा और आगे-आगे चलते जाओं न सब आपड़ेगा वापस देना हो देखो दो चीजे हैं एक होते हैं मिस्टेक आफ लौ और एक मिस्टेक आफ फैक्स तो यह कंसेप्ट आप सब अमेशा पढ़के आगे मिस्टेक आफ लौ इस नॉट एक्सक्यूजेबल विदी की जो भूल है ना वो छम में नहीं होती है उसकी क कि प्रॉचर कट्रव काल आफ वृ pushed रहतः प Nederु कि अब्स कोई कर लिया है झाल झाल